तो तो बेसिकली यह वीडियो एक्स्टेंशन है जो आज कर चल रहा है कि ड्रोन के न्यू रूज आ चुके हैं 2001 के जिसे नहीं नहीं देखें आप पहले वीडियो में बात करने वाला हूं कि यह कंफ्यूजन बहुत बड़ा क्रियेट हुआ हुआ है कि माइक्रों के ड्रोन है मैक्सर्म के पास होई है जो किcast 200 को राम से उपर वीडियों में और दों किलों से नीचे इसमें हमारे मैक्सर्म ड्रोन है तो इसलिए बहुत खास है पूरा देखें कंफूजन यह कि मुझे लेसेंस चाहिए अपने परसनल यूज के लिए ड्रोन शॉट्स लेने के लिए इंडिया के अंदर अगर मैं ग्रीन जोन में उड़ा रहा हूं तो ग्रीन जोन के जहाँ पर कोई खत्रे ओली बात ने है एरपोर्ट के पर नहीं कोई सटीव एरे नहीं इसको ग्रीन जोन का जाता अब यहाँ पर एक उड़ा ब्रोन का लिए कारता is और इंडिया क्या ब्लाटफोर्म पर उड़ाय च्छथ केंगर, तो जहां तक लिए क्यों आ आने वाले डाइम में जैसे की अपडेट मेरे पास आई है कि वह एक मैप आपका पूरा इंडिया का हर एक जगा का वहाँ पर आ जाएगा और रेड येलो ग्रीन एरिया के ऊपर आपको पता लग जाए ग्रीन एरिया वह जहां पर कोई लोचा नहीं है उडाने में लिमिट्स तो फ्रेंड सबसे मड़ी मैं अब दूर कर देता हूं कि आगर आपके बाइक रोन नमबर वन आपको यू आइन नमबर तो लेना ही पड़ेगा वह कैसे लेना है मैंने ले लिए जी एस्ट नमबर वह मांगते हैं उसका मैंने जुगाड बताया हुआ कैसे करना है वह चलता और सिरफ जो मेंडेटरी है पर्सेल यूस के लिए माइक्रो कैटेगरी का यूए नमबर आपके बास होना चाहिए लेगली ड्रोन को डाने के लिए इंडिया में ग्रीन जोन के अंदर ठीक है आप जो बैने लैसेंस की बास की थी लैसेंस तब प्ले में आता है तब आपने आपके पास खुद लैसेंस होना चाहिए कमर्शली इसको यूज करने के लिए इस पर रेगुलेशन यह मैं बता रहा हूं अगर आप पर्सनल यूज के लिए ड्रोन यूज कर रहे हैं माइक्रो कैटिगरी का ग्रीन जोन के अंदर नो नीड आफ लैसेंस क्लियर है कोई ले पीस लगती है वह भर के जैसे मैंने बताया आप ले सकते हैं उसके बाद आप लीगली ड्रोन रहा सकते हैं लेकिन ओली ग्रीन जोन के अंदर और जो लिमेट्स हैं वह मैं आपको क्लीर कर चुका हूं 400 विट से उपर नहीं जाना विजूल लाइन ऑफ साइट के अंदर अं कमर्ش良ी यूज कर रहे हैं ड्रहन को जिए तब आपके पास या तो आपके पास लेसेंस होना जाइए ठीक है या आपके पास बंदा आपके जो टीम है उसके अंदर एक ऐसा मंदा आपके साथ हमेशा रहना चाहिए जो ड्रोन का लेसेंस जिसके पास है ठीक है तीसरा पॉइंट यह लेना कैसे यह मैं बता चुका हूँ जो अप्रूवड सेंटर्स हैं उसके ऊपर शॉर्ट टम का भी है लॉंग टॉम डिपें इंडिया यह नई रेगुलिशन के वबर साफसाब लिखा हुआ है आपको बाहर से आना रही आ रहा है या फॉर्णर बाहर से आ उसको अगर ड्रोन शॉट्स लेने है तो उसको अपने इंडियन काउंटरपार्ट यानि इंडियन जैसे इसके पास युए नंबर है तो उसक उसी का ड्रोन जिसके पास युए नंबर है वही ड्रोन आप मैंलब लेके और रेंट और जो भी है तो डाट पर्सन वी रिस्पॉंसिबल ठीक है असच जो फॉर्णर है यह एक और क्लारिटी मैंने आपको दे दी तो बाकी जहां तक अधार वाली फंडा है वह बहुत ईज है रही है हुआ मैसले फिटाने वाला हूँ क्या करना अधार कारणगा क्ला करना एक समट करना युए नंबर लेने के लिए टोinek that time PDFu लेकि न जैसे अवा पर जाएंगे वह पर अपना Nag Ram Bal डालना है जैसे आप अधार नमबर डालेंगे वह आपके ओटीपी आएगा वह आपके फोन नमबर पर ठीक है फोन नमबर पर जैसे आपने भरा तो उसमें एक वह कहेंगे कोड आप उस टाइम के लिए अप्रूव करने के लिए एक नया कोड बनाएं आपने वहाँ पर एट जब आपने डाल दिया है उस क्रीन के उपर क्योंकि एक फाइल आएगी वह फाइल आपके डाउनलोड फोटर में डाउनलोड हो जाएगी वह फाइल आपने डिश्टा स्काइप प्लैटफॉर्म पे अपलोड करनी है ठीक है फिर से बतायता हूं अधार का लिंक डिश्टा जो आपने सम्मिट करना है वह डाउनलोड हो जाएगा लेकिन उसको पूरा करने के लिए एक पासवर्ड हो कहेंगे आप जनरेट करें वह आपने अपनी मर्जी का 45 अक्षर का है वह आप डालना वह याद रखें ठीक है वह आपने कर लिया वह डाउनलोड हो गया अब आज की वेरिफिकेशन अधार वाली हो जाएगी तो यह तरीका है अधार कार्ड को वाले स्टैप को पूरा करने का अगर ऐसे समझ आगर आपको आ गया तो वेरी वेल लेंड गूड तो इसके ओपर एक और वीडियो मैं बना रहा हूं वह भी मैं डाल दूंगा चिंता की बात न इसन्स खुले लिए उनीड लेशन और अगर आव दरोन आ है तो कुछ भी करने की जूरत नहीं नहीं तो आपको यून नंबर चाहिए ना तो आपको लेसेंस चैने तो बस वो लिमेट में अड़ाएं लू इस्यू्स चुक्तर और यह निगर अच्छ से चोट चारे तो जि तक देख लिए है और अपना विचार पता है कैसे लग रहे है रेगूलेशन कैसे लग रहा है सिस्टम और वह जो ग्रीन रेड येलो जोन वाला मैप है वह जैसे आएगा मैप को अपडेट दा दूँगा अभी तक नहीं मुझे दिखा जैसे दिखेगा अपडेट अपडेट तक यिए